Hello friends, you are most welcome to my YouTube channel Studywithme. आज का मेरा टॉपिक है international organization. ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इस यहाँ से क्वेश्चन हर एक कंपटीशन एग्जाम में ज़रूर आता है। वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहले जो ऑर्गेनाइजेशन है वो क्वाड है। क्वाड की जो इस्टेब्लिशमेंट है, स्थापना कह सकते हैं, 2007 में हुई है। उसके बाद इसके बारे में पढ़ते हैं। इसमें जो मेंबर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, मेंबर्स याद रखना, काफ़ी क्वेश्चंस इससे आते हैं। जैसे कि पहले जो क्वाड के मेंबर्स है, इंडिया है, जापान है, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया। आपको इसमें से एक हटा दिया जाएगा, दूसरा इसकी जगह पर लगा दिया जाएगा, तो आपको याद रखने पड़ेंगे सारे मेंबर्स। उसके बाद देखते हैं करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों इम्पोर्टेंट है। 2021 में जो इसकी बैठक थी वॉशिंगटन डीसी में हुई थी, 2022 में जापान में, और फिर 2023 में, 2023 में फिर से वॉशिंगटन डीसी में होने वाली है। नेक्स्ट हमारा जो international organization है वो आसियान है। इसकी फुल फॉर्म भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं। Association for South, South East Asian Nations. इसका जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ है वो 1966 में हुआ है और इसमें मेंबर्स हैं 10। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना कि आसियान का जो भारत जो है वो आसियान का मेंबर नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है APEC, Asian Pacific Economic Corporation. आप इसकी फुल फॉर्म भी याद कर लेंगे। उसके बाद इसका देखते हैं एस्टेब्लिशमेंट 1989 में हुआ था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो सिंगापुर में है। नेक्स्ट हमारा ऑर्गेनाइजेशन है यूरोपियन यूनियन। इसका जो एस्टेब्लिशमेंट है 1993 में होता है। इसमें 27 मेंबर हैं और इसका हेडक्वार्टर जो है ब्रुसेल्स में, ब्रेक्सिट भी कहते हैं, इसमें ब्रिटेन द्वारा जो यूरोपियन संघ को जोड़ा गया था। नेक्स्ट हमारा ऑर्गेनाइजेशन है ओपेक। ओपेक का एस्टेब्लिशमेंट 1960 में हुआ था। इसका फुल फॉर्म देख लेते हैं, organisation of petroleum exporting countries. इसका जो हेडक्वार्टर है वो वियना में है। टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे से वीडियो देखिएगा। कोई प्रॉब्लम होगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, ये इसका एस्टेब्लिशमेंट 1961 में हुआ था और ये गुट निरपेक्ष सम्मेलन था। जवाहरलाल नेहरू भी इसमें शामिल थे। नेक्स्ट हमारा ऑर्गेनाइजेशन है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 1971, विश्व आर्थिक मंच। इसका जो हेडक्वार्टर है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, विश्व समुद्री संगठन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो लंदन में है और उसके बाद इसका जो एस्टेब्लिशमेंट 1958 में हुआ। आपको सभी बातें याद रखनी है। उसके बाद जी सेवन, जी सेवन भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जी सेवन जो है वो उसका, इसमें 7 मेंबर्स हैं, जर्मनी, इंग्लैंड, फ्रांस, कनाडा और जापान, अमेरिका, इटली। 2021 में इसकी बैठक जर्मनी में हुई थी और 2022 में फोर्टी सेवेंथ बैठक थी जो कि इंग्लैंड, यूके में हुई थी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है जी ट्वेंटी। जी ट्वेंटी का इस्टेब्लिशमेंट जो है वो नाइनटीन नाइन्टी नाइन में हुआ था। इसके मेंबर्स, इसमें ट्वेंटी जी ट्वेंटी लगा तो इसके मेंबर्स ट्वेंटी होंगे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है इसमें कंट्रीज़ और नाइनटीन जो है कंट्रीज़ है और एक यूरोपियन यूनियन है। यूरोपियन यूनियन भी इसी का मेंबर है। तो इसका जो थीम है 2023 का, one earth one family one future. आप ये बहुत इंपॉर्टेंट याद रखेंगे, करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जो इसका 2023 में इसकी बैठक इन, मतलब इंडिया इसको होस्ट कर रहा है और 2021 में इटली, उसके बाद 2022 में इंडोनेशिया और 2023 में इंडिया भी करेगा और 2024 में ब्राज़ील में। हमारा नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन है हार्ट ऑफ एशिया। इसका सिर्फ आप इस्टेब्लिशमेंट याद रखेंगे, 2011 में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट देखते हैं COP one, C O P one. C O P का फुल फॉर्म देखते हैं, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। आप इसको याद रखेंगे। इसका इस्टेब्लिशमेंट 1995 में हुआ था और इसका जो कॉप ट्वेंटी एट याद रखेंगे कहाँ पे होने वाला है, यूएई। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो हमारा है क्योटो प्रोटोकॉल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ 1997 में हुआ था क्योटो प्रोटोकॉल और इसका हेडक्वार्टर जापान में है। नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन है IPCC, international panel for climate change. इसका जो गठन हुआ था 1988 में हुआ था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो जनेवा में है। हमारा नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन है पृथ्वी सम्मेलन, अर्थ समिट। इसका जो इस्टेब्लिशमेंट है 1992 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर है रियो डी जेनेरियो। नेक्स्ट देखते हैं nineteen international red cross ICRC। इसका जो एस्टेब्लिशमेंट 1963 में होता है, इसका हेडक्वार्टर जो है वो जिनेवा में है। नेक्स्ट देखते हैं SCO, Shanghai corporation organisation. इसका जो हेडक्वार्टर है वो बीजिंग में है और इसका एस्टेब्लिशमेंट 2001 में माना जाता है। ने इसमें जो मेंबर्स देख लेते हैं, मेंबर इसमें नाइन मेंबर है, लास्ट मेंबर है जो ईरान है और इंडिया और पाकिस्तान दोनों स्थान 2015 में जोड़े गए हैं। उसके बाद 2022 में इसकी जो बैठक समरकंद उज्बेकिस्तान में हुई थी और 2023 में 2023 में इसकी हो चुकी है वाराणसी और इसकी सांस्कृतिक राजधानी है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं U N F C C, उन इसका जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1992 में हुआ था, United Nation frame climate change work. आप ये याद रखेंगे, इस फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके। सार्क, सार्क का एस्टेब्लिशमेंट 1885 में होता है, इसमें आठ मेंबर्स हैं। इसके मेंबर्स देख लेते हैं, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका इसके मेंबर्स हैं। इसका हेडक्वार्टर काठमांडू नेपाल में है। नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन है हमारा बिम्स्टेक।
बिम्स्टेक बिम्स्टेक का जो इस्टेब्लिशमेंट 1997 में हुआ था और इसकी फुल फॉर्म देखते हैं the Bay of Bengal Initiative for Multi Sectional Technical and Economic Cooperation. इसमें जो इसका हेडक्वार्टर ढाका में है, इसमें सात मेंबर्स हैं, सात कंट्रीज इसकी मेंबर्स हैं। नेक्स्ट जो है अंकटाड है हमारा, अंकटाड की फुल फॉर्म देख लेते हैं, UN Conference on Trade and Development. इसका जो एस्टेब्लिशमेंट 1964 में होता है और हेडक्वार्टर जो है वो इसका जनेवा में है।
नेक्स्ट है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। इसका जो इस्टेब्लिशमेंट है 1919 में हुआ था और इसके करंट के जो हेड हैं डॉक्टर गिलबर्ट है, ये आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका हेडक्वार्टर जो है वो जिनेवा में है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है लीग ऑफ नेशन। इसका सिर्फ आप ईयर याद रखेंगे, 1920 में इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था। नेक्स्ट है इंटरपोल। इंटरपोल ये पुलिस संस्था से रिलेटेड है। इसका जो इस्टेब्लिशमेंट है 1923 में हुआ था और जो इसकी नाइन्टीथ मीटिंग हुई है वो न्यू दिल्ली में हुई है और इसका हेडक्वार्टर लियोन फ्रांस में है। नेक्स्ट देखते हैं वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक का जो इस्टेब्लिशमेंट है जुलाई 1944 में हुआ है वर्ल्ड बैंक और इसका जो हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में है। नेक्स्ट है कृषि एवं खाद्य संगठन अक्टूबर, जिसका स्थापना जो है अक्टूबर 1945 में हुआ है। इसका जो हेडक्वार्टर है रोम इटली में है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है यूनिसेफ। यूनाइट, इसका फुल फॉर्म कई बार पूछा जाता है, United Nation International Children Emergency Fund. इसका ये बाल विकास के लिए है और इसका जो इस्टेब्लिशमेंट 1945 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारा यूनेस्को बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका जो इस्टेब्लिशमेंट है सिक्सटीन नवंबर 1946 में हुआ है और इसका आप फुल फॉर्म भी इसका पूछा जाता है तो United Nation Educational Scientific and Culture Organization. इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। नेक्स्ट देखते हैं W H O. W H O की स्थापना जो है सात अप्रैल, सात अप्रैल को हम वर्ल्ड हेल्थ डे भी मनाते हैं। सात अप्रैल को इसी इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था डब्ल्यू एच ओ का, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है। इसमें वन नाइन्टी फाइव मेंबर है। इसका जो करंट के हेड हैं डॉक्टर टेड्रॉस हैं। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में है। नेक्स्ट हम देखते हैं नाटो। नाटो बहुत इंपॉर्टेंट है। नाटो जो है इसका फुल फॉर्म देखते हैं नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसमें तीस मेंबर है। इसका एस्टेब्लिशमेंट 1949 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। नेक्स्ट हमारा है डब्ल्यू एम ओ मौसम विकास, ये रिलेटेड है। फुल फॉर्म देखते हैं डब्ल्यू मतलब वर्ल्ड मेट्रो मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। इसका जो है एस्टेब्लिशमेंट 1950 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में है। नेक्स्ट I U C N, इसका जो एस्टेब्लिशमेंट है 1948 में हुआ था। इसकी फुल फॉर्म देखते हैं International Union for Conservation of Nation. इसके यही जो आई you C N है ये रेड डेटा बुक बुक को इस्टेब्लिश करता है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है, ये देखिए। नेक्स्ट देखते हैं U N D P, यूएनडीपी जो है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसकी जो इस्टेब्लिशमेंट है 1965 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट है UNEP United Nation Environment Programme, इसका इस्टेब्लिशमेंट 1972 में हुआ था, फाइव जून फाइव जून को तभी हम एनवायरनमेंट डे मनाते हैं और इसका जो हेडक्वार्टर नैरोबी नैरोबी केन्या में। हमारा नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन है एमनेस्टी इंटरनेशनल, इसका स्टेब्लिश 1961 में होता है, इसका हेडक्वार्टर लंदन में है। नेक्स्ट है एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसका स्टेब्लिश 1966 में हुआ था, इसका हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है और इसके जो करंट के उपाध्यक्ष हैं अशोक लवासा हैं। याद रखेंगे आप, करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है अशोक लवासा। नेक्स्ट देखते हैं डब्ल्यूटीओ, इसका स्टेब्लिशमेंट एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे में हुआ था। इसकी फुल फॉर्म है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन और इसकी जो मेंबर्स हैं 164 इसमें मेंबर्स हैं और इसका जो न्यूएस्ट मेंबर जो है अफगानिस्तान है। इसके महानिदेशक कंट्रीज के नागोजी ओंकाजा हैं जो कि नाइजीरिया के हैं। नेक्स्ट हमारा है यूरोपियन यूनियन, इसकी जो स्थापना छः देशों ने मिलकर की थी, रोम संधि 1957 के अकॉर्डिंग 99 में इसकी जो करेंसी है यूरो मानी जाती है। और उसके बाद इसके जो सब मेंबर है 27 मेंबर्स है, करेंसी अपनाने वाले 20 देश हैं। इसके मेंबर्स तो 27 लेकिन करेंसी इसकी जो यूरो करेंसी अपनाने वाले 20 देश हैं, उसमें से जो लास्ट देश है वो क्रोएशिया है और इंग्लैंड इसका मेंबर नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो है हमारा W W F World Wide Fund, इसकी स्थापना 1961 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। इसका लोगो पांडा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं डब्ल्यू नहीं F A T F F A T F Financial Action Task Force, इसकी जो इस्टेब्लिशमेंट 1989 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। इसके करंट के जो हेड हैं टी राजकुमार सिंगापुर के हैं। जो अब हम यूएनओ के बारे में पढ़ते हैं। यूएनओ का स्टेब्लिशमेंट जो है twenty four October nineteen forty five को हुआ था। ट्वेंटी फोर अक्टूबर को हम यूएन डे भी मनाते हैं। इसमें वन नाइन्टी थ्री मेंबर हैं और इसके सिक्स सिक्स पार्ट हैं, छः भाग हैं। लास्ट जो इसका मेंबर है साउथ सूडान है। उसके बाद इसके जो महासचिव हैं करंट के एंटोनियो गुटेरस हैं। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, यूएसए। भारत में, भारत से जो इसका स्थायी प्रतिनिधि है रुचि रुचिरा कंबोज है। नेक्स्ट देखते हैं वर्ल्ड बैंक एंड आईएमएफ, इन दोनों को जुड़वा बहन कहा जाता है क्योंकि इनका एस्टेब्लिशमेंट है एक साथ हुआ था 1944 में वुडनवर्क सम्मेलन में। उसके बाद इसका जो दोनों का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है।
और इनके जो वर्ल्ड बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री जो हैं इंद्रजीत गिल हैं करंट के, और 109 मेंबर हैं इसमें, और नवीनतम मेंबर अंडोरा इंग्लैंड का है। नेक्स्ट है आईओसी, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। इसका स्टेब्लिशमेंट तेईस जून नाइनटीन एटीन नाइन्टी फोर में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर लुसाने स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट देखते हैं ब्रिक्स। ब्रिक्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्रिक्स के बारे में पढ़ते हैं। ब्रिक्स का स्टेब्लिश 2001 में हुआ था और इसमें 2009 में फर्स्ट मीटिंग हुई थी जो कि रसिया में हुई थी। ब्रिक्स में पहले चार मेंबर थे, तब इसको बी आर आई सी कहा जाता है, ब्राज़ील, आर से रसिया और आई से इंडिया और सी से चाइना। उसके बाद 2010 में इसमें एक मेंबर और जोड़ गया, साउथ अफ्रीका। 2022 में इसकी बैठक चाइना में हुई, 2023 में साउथ अफ्रीका। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हम इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you for watching, please subscribe my channel.